नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे section 80C में पांच ऐसी इन्वेस्टमेंट स्कीम्स जिसमें आप इन्वेस्ट करके अपना टैक्स भी बचा सकते हो और साथ में अपने पैसों को अच्छी तरीके से ग्रो होता हुआ भी देख सकते हो। तो बने रहिएगा दोस्तों इस वीडियो में। मैं हूं सी हेमंत, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Ssaral Finance। चैनल पे नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूँ वीडियोस टैक्स के ऊपर में, इन्वेस्टमेंट के ऊपर में और स्टॉक्स के ऊपर में, जिसमें होता है फायदा हम सभी लोगों का। तो दोस्तों, अगर आप Income Tax रिटर्न भरते हो तो section 80C आपके लिए नया नहीं है, क्योंकि section 80C इतना कॉमन सेक्शन है जिसके तहत हम डिडक्शन क्लेम करते हैं अपना Income Tax रिटर्न फाइल करते वक्त, ताकि हम जो सरकार को टैक्स दें वो कम से कम दें और हमारे हाथ में जो पैसे बचे वो ज़्यादा से ज़्यादा बचें। तो आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको पांच ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस section 80C के जिसमें आपको ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए अगर आपके पास में इन्वेस्टेबल सरप्लस है तब। यानी अगर आप section 80C में जो डेढ़ लाख रुपए का deduction मिलता है उसका पूरा बेनिफिट नहीं ले पा रहे हैं, कारण चाहे जो भी हो, पर अगर आप पूरा बेनिफिट section 80C का नहीं ले रहे हैं तो आपको पूरा बेनिफिट ज़रूर लेना चाहिए। उससे एक फ़ायदा ये होगा कि एक तो आप कंपल्सरीली कुछ इन्वेस्ट करोगे और दूसरा आपका इसके ऊपर में, और दूसरा आप जो भी पैसा इन्वेस्ट करोगे उसके ऊपर में आपका टैक्स भी बचेगा। तो दोस्तों, इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी इन्वेस्टमेंट जो होती है वो होती है PPF की। अगर आप बिजनेसमैन हो तो ऑब्वियसली आपका पीएफ नहीं कटता है, सैलरी वालों का तो पीएफ कटता है, पर बिजनेसमैन जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं जिनका पीएफ नहीं कटता है उनको रिटायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर वो देखें तो PPF एक बहुत ही अच्छी स्कीम है, सरकारी स्कीम है जिसमें अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है और जो भी पैसे आप इसमें इन्वेस्ट करते हो वो section 80C में आपको डेढ़ लाख रुपए तक deduction मिल जाता है, प्लस मैच्योरिटी पे जो भी पैसा मिलता है वो सारा का सारा टैक्स फ्री होता है और सालाना जो आपको ब्याज मिलता है वो भी सारा का सारा टैक्स फ्री होता है। PPF के आज PPF में आज के डेट में 7.1% का ब्याज मिल रहा है, कहीं भी इतना पैसा इंटरेस्ट के तौर पे नहीं मिल रहा है। आज के डेट में एफडी में अगर आप देखो तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो करीब करीब 5% का रह गया है और ये आने वाले टाइम में कम ही होना है। PPF में भी रेट ऑफ इंटरेस्ट धीरे धीरे आने वाले सालों में कम होगा, पर हमेशा एफडी से ज़्यादा ही रहेगा। इसीलिए अगर आपके पास में इन्वेस्टेबल सरप्लस है तो PPF में ज़रूर पैसे लगाइए और पूरा डेढ़ लाख रुपए का बेनिफिट उठाने का कोशिश करिए PPF के थ्रू। दोस्तों, PPF के अलावा एक और सरकारी इन्वेस्टमेंट स्कीम है जिसको हम सुकन्या समृद्धि योजना के नाम से जानते हैं। अगर किसी के घर में कोई लड़की है 10 साल से कम की, तो आप अपनी बेटी के नाम पे ये अकाउंट खुलवा सकते हो और इस इन्वेस्टमेंट से टैक्स बचाने के साथ साथ आप बहुत अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट कमा सकते हैं। जब आपकी बेटी 18 साल की हो जाएगी तब ये अकाउंट आपका मैच्योर हो जाएगा और आपको इकट्ठे सारे पैसे मैच्योर होके मिल जाएंगे। उस टाइम पे आप इन पैसों को अपनी बेटी के फ्यूचर के लिए यूटिलाइज कर सकते हैं। जो भी पैसा आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा वो पूरा का पूरा टैक्स फ्री होगा। तो सुकन्या समृद्धि अकाउंट भी एक बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट स्कीम है जिसमें जो भी पैसा आप डेढ़ लाख रुपए तक जमा कराते हो उस पर आपको डिडक्शन Income Tax में मिलता मिलता है। साथ के साथ आपको मैच्योरिटी पे जो पैसे मिलते हैं वो भी टैक्स फ्री होते हैं। इसके बाद हम दोस्तों बात करेंगे Equity Linked Savings स्कीम के बारे में। Equity Linked Savings स्कीम उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद स्कीम है जो लोग अपने इन्वेस्टमेंट के साथ में थोड़ा रिस्क ले सकते हैं, यानी जिन लोगों ने अपनी करियर की शुरुआत अभी की है या रिटायरमेंट के करीब नहीं है, वो लोग इस स्कीम का बेनिफिट ले सकते। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इस स्कीम में पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो काफ़ी अच्छी प्रोबेबिलिटी है कि आपको अच्छा रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा ELSS स्कीम के अंडर में, क्योंकि इसमें जो पैसे आप लगाते हो ये शेयर मार्केट में पैसे इन्वेस्ट होते हैं और share market over the period लंबे समय के लिए एक अच्छा रिटर्न दे के जाता है। ये एक स्टैब्लिश्ड फैक्ट है, एक्सपीरियंस यही कहता है, पर उसके लिए आपको पैसे कम से कम सात आठ दस साल के लिए लगा के रखने पड़ेंगे। ELSS स्कीम की डिमेरिट यह है कि जो पैसा आपको मिलता है ये टैक्स फ्री नहीं होता है। इस पे लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के बेसिस पे आपको कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ सकता है। चौथा हम बात करेंगे दोस्तों Tax Saving Fixed deposit के बारे में। जो लोग रिटायरमेंट के करीब हैं उनके लिए Tax Saving FD बहुत ही अच्छा स्कीम है। इसमें सिर्फ और सिर्फ डीमेरिट एक ही है, जो लोग इस स्कीम में पैसे लगाते हैं उनके पैसे पाँच साल के लिए ब्लॉक हो जाते हैं। यानी अगर आप पाँच साल के पहले चाहो कि आप अपना एफडी तोड़ लो तो आप तोड़ नहीं पाओगे, क्योंकि Tax Saving FD की प्री कंडीशन होती है कि पाँच साल तक आप इसको तोड़वा नहीं सकते हैं। तो पाँच साल के लिए अगर आपको पैसों की ज़रूरत नहीं है तो आप इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हो। और जो लोग रिटायरमेंट के करीब हैं, जो लोग कम रिस्क लेना चाहते हैं अपने पैसों के साथ में, वो टैक्स बचाने के लिए अगर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो Tax Saving FD में वो ये पैसे लगा के छोड़ सकते हैं। लास्ट में दोस्तों हम बात करेंगे यूलिप और इंश्योरेंस प्लान के बारे में। यूलिप यानी यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान एक ऐसा प्लान है जिसमें आप जो पैसा लगाते हो section 80C में डेढ़ लाख रुपए तक डिडक्शन क्लेम कर सकते हो, यानी ये आपका टैक्स भी बचाता है और साथ में आपका इन्वेस्टमेंट मैच्योर होने पे अच्छी रिटर्न दे सकता है आपको अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाया है। और साथ में ये आपको एक आपका लाइफ कवर भी देता है, यानी कि ये एक कंबाइंड प्लान है जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट ग्रोथ के साथ साथ लाइफ कवर भी मिलता है। पर जनरली यूलिप्स पे रेट ऑफ रिटर्न काफ़ी कम होती है और एक नए रूल के अनुसार अगर आप किसी भी यूलिप पॉलिसी में ढाई लाख रुपए से ज़्यादा लगाते हो तो मैच्योरिटी पे जो पैसे मिलेंगे आपको वो टैक्सेबल होंगे। यानी आप अगर यूलिप में प्रीमियम ढाई लाख रुपए से ज़्यादा दे रहे हो सालाना किसी एक यूलिप पॉलिसी में, तो आपको जो मैच्योरिटी पे पैसे मिलेंगे वो टैक्सेबल होंगे। उससे कम अगर लगाते हो तो सेक्शन 10 में जो मैच्योरिटी पे पैसे मिलते हैं वो टैक्स फ्री होते हैं। इंश्योरेंस प्लान की अगर हम बात करें तो हर वो शख्स जिसके ऊपर में कुछ लोग डिपेंडेंट हैं, जिसकी इनकम के ऊपर में कुछ लोग डिपेंडेंट हैं, जो घर में कमा रहा है उसके ऊपर में डिपेंडेंट है, ऐसे लोगों को अपना टर्म इंश्योरेंस प्लान ज़रूर कर लेना चाहिए। इससे आपके फाइनेंशियल डिपेंडेंट्स हमेशा फाइनेंशियली सिक्योर रहेंगे और जो प्रीमियम आप दोगे इस इंश्योरेंस पॉलिसी के लिए वो आप section 80C में डिडक्शन क्लेम कर सकते हो डेढ़ लाख रुपए तक। पर उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको टर्म इंश्योरेंस प्लान कम प्रीमियम पे आपको लाइफ कवर देता है, जिसमें आपको कुछ होने पे आपके डिपेंडेंट्स को किसी भी तरह की फाइनेंशियल परेशानी नहीं होती है। तो टर्म इंश्योरेंस प्लान को टैक्स सेविंग्स से जोड़ के नहीं देखना चाहिए, बल्कि उसको एक ज़रूरी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन समझना चाहिए जिसमें पैसा ज़रूर लगाना चाहिए। हर किसी को एक टर्म इंश्योरेंस प्लान ज़रूर ले लेना चाहिए। एडिशनल बेनिफिट के तौर पे आप टैक्स सेविंग का ऑप्शन इस इंश्योरेंस प्लान से देख सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप कंफ्यूज हैं, अगर आप चाहते हो कि कोई आपको गाइड कर दे कि आपको कहाँ पैसा लगाना चाहिए, किस तरह आप ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स सेव कर सकते हो, किस तरह आप अपने पैसों पे अच्छी रिटर्न कमा सकते हैं, अपनी इन्वेस्टमेंट ग्रो होता हुआ देखना चाहते हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे दिया, आप उस फॉर्म को भर दीजिए, हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पूरी गाइड करेगी कि आपके लिए क्या फ़ायदेमंद रहेगा, कितना आप टैक्स बचा सकते हैं और कौन-कौन से इन्वेस्टमेंट में आपको ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।